Assalamualaikum friends and welcome back to cook with Rayni's kitchen. अब क्योंकि इस सीज़न में इतने लाल लाल और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश टमाटोज़ आ रहे हैं तो इसमें हम ज़्यादातर घरों में बनाते हैं tamatar ki chatni. लेकिन बहुत सारे लोग जो अभी बिगिनर हैं और जिन, जो घर से दूर हैं और उन्हें घर वाला स्वाद चाहिए तो आप भी इस tamatar ki chatni को आप घर में ही बना सकते हैं। बेहद आसान तरह से, इतनी ज़्यादा आसानी से बनती है और इतनी चटपटी और इतनी मज़ेदार कि आप पूरा खाना इस चटनी के साथ ही फिनिश कर देंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि एक बार बनाना पड़ेगा और पूरे दो महीने आप इसे स्टोर करके खा सकते हैं। सबसे पहले प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, इसलिए उसमें ऑयल को हीट कर लिया और मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने लिए हैं ग्रीन चिलीज़ और क्योंकि यहाँ पर मैं एक किलो टमाटर के साथ चटनी बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर पच्चीस से तीस ग्रीन चिलीज़ यूज़ किए हैं और इसके बाद इसे ग्राइंड करने के लिए डाल दिया है। साथ में एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा भी मैं ग्राइंड कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने जो ऑयल है ये हीट हो गया था तो इसमें ऐड कर दिया है हींग। हींग हल्की सी चटक गई, इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ क्यूमिन। तो जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैं ऐड कर रही हूँ, कोशिश करें कि आप सारे ही इस्तेमाल करें और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर इसके बाद मैंने इसमें ये खड़ा धनिया ऐड कर दिया है और इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं जो हमारी ग्रीन चिलीज़ थे बिल्कुल परफेक्टली इस तरह से हल्के से ग्राइंड हो गए हैं। बस ऐसे ही हमें चाहिए थे, चिली फ्लेक्स के जैसे हो गए, बस वैसे ही बनाने थे। बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेंगे तो पता नहीं चलेगी सीड्स और ऐसे थोड़ा सा टेक्सचर कम आता है। और अगर आप हल्का दरदरा इसे ग्राइंड करेंगे तो काफ़ी अच्छा लगता है इसे खाने में। अच्छा, इसे हमें हल्का सा कर लेना है फ्राई और बीच बीच में चाहें तो स्टर भी करते जाएं और इसके साथ साथ में ही आप थोड़ा सा इसमें ये अनियन ऐड कर दें। तो यहाँ पर क्योंकि मैं स्प्रिंग अनियन के साथ इस चटनी को बना रही हूँ, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पर थोड़ी सी ये वाली अनियन इसमें डाल दी है। बस मैंने इसमें हाफ़ जो थी अनियन उसे चॉप करके ऐड कर दिया है। हल्का से जब ये फ्राई हो जाएगी तो बाद में इतनी पता नहीं चलती, बस ज़रूरी था इसलिए मैंने ऐड कर दिया। यहाँ पर ये भी हल्की फ्राई हो जाए और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट्स जिनमें मैंने यूज़ किया है टर्मरिक पाउडर और वन के जी टमाटोज़ के साथ अगर आप चटनी बना रहे हैं तो ये सारी मेजरमेंट्स आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून इसमें टर्मरिक पाउडर ऐड कर दिया है। इसके बाद ये हल्का फ्राई हो गया था, फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया टमाटोज़ जिन्हें मैंने बस रफली बीच से स्लाइस कर लिया है। और ये आप कह सकते हैं एक टमाटो को मैंने फोर पीसेस में डिवाइड कर लिया, दैट्स इट. और इसके बाद मैंने इसे ऐड कर दिया प्रेशर कुकर में। हल्का सा हमें इसे कर लेना है सारी तरफ से फ्राई और इसके बाद हम इसे कवर करके और फिर प्रेशर लगाएंगे।
और अगर आप किसी ओपन पॉट में से बना रहे हैं तो फिर आप उस हिसाब से देख लें कि टमाटोज़ आपके मैशी नज़र आने चाहिए। खड़े खड़े से ना हो, हल्के मैशी हो जाएँ, तब तक आप इसे पकाएँ लो फ्लेम करके, जिससे पानी जो आएगा टमाटर में से वो ही हेल्प करेगा इसे कुक होने में। तो यहाँ पर अब मैं इसे कवर कर दूँगी और तकरीबन दो वेसल लूँगी हाई फ्लेम पर और इतने में ये टमाटोज़ मर जाएँ, बिल्कुल परफेक्टली डन हो जाएँगे और आप अपने प्रेशर कुकर के अकॉर्डिंग टाइमिंग्स आगे या पीछे कर सकते हैं। बस दो वेसल्स कंप्लीट हो जाने के बाद जब मैंने इस प्रेशर कुकर को ओपन किया तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये मुझे नज़र आया। क्योंकि टमाटोज़ में इनफ जूस होता है जिसकी वजह से ये बहुत आसानी के साथ देख सकते हैं आप मैशी से भी हो जाते हैं और इसमें काफ़ी सारा ये पानी भी आ जाता है। अब इस इंपॉर्टेंट स्टेप को ज़रूर फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी आ जाता है। तो लोग क्या करते हैं, इस पानी को बिल्कुल जला देते हैं इवापोरेट जब तक ये पानी नहीं हो जाता, जल नहीं जाता, तब तक इसे पकाते हैं। और ऐसा करने से जो टमाटो की चटनी है उसके बहुत सारे जो जायके हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने फिर से फ्लेम को ऑन कर दिया, ये बॉईल होने लगी इस स्टेज पर। अब मैं इसमें अपने सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी, जिनकी हेल्प से ये चटनी बहुत जल्दी भी बन जाती है और साथ में ही बिल्कुल लिक्विड लिक्विड सी भी नहीं लगती। तो पहले तो आप इसमें ऐड कर दें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, ऑफ कोर्स इसके बगैर तो कोई भी खाना अधूरा है। और एक किलो टमाटर के लिए यहाँ पर मैंने ऐड किया है इसमें वन टीस्पून सॉल्ट। और इसके बाद अब आप इसमें ऐड कर दें टू टीस्पून चने का आटा। चने को आप पहले रोस्ट कर लें अच्छे से और इसके बाद उसको ग्राइंड करके और फिर इसके बाद इसमें टू टीस्पून उसे या थ्री टीस्पून आप ऐड कर सकते हैं। जितना भी आप अपने अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी रखना चाहते हैं उस तरह से आप इसे डाल ज़रूर दें। और ऐसा करने से ये जितना भी पानी होता है ना, ये आटा सोख लेता है और ऐसे में बहुत थिक सी हमारी ग्रेवी रेडी हो जाती है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं, लेकिन हाँ इतनी कि हमारी रोटी पे अच्छे से कोट हो जाती है। और फिर हमें इस पानी को बेवजह जलाना नहीं पड़ता और बहुत सारी मेहनत भी नहीं लगती। इसके साथ में ही गैस भी काफ़ी सारी सेव हो जाती है हमारी और इसके साथ में ही जायके भी बिल्कुल बरकरार रहते हैं। तो अब आप इस चटनी को तब तक पका लें जब तक इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल नहीं दिखने लगता, क्योंकि अभी हमें कैसे पता चलेगा कि ये जो हमने इसमें बेसन ऐड किया है वो बिल्कुल पक गया है। बेसन नहीं, चने का आटा। यहाँ पर अगर आप चने का आटा नहीं यूज़ कर रहे तब आप इसमें बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने चने का आटा इस्तेमाल किया था उसके छिलके के साथ। और यहाँ देख सकते हैं हमारी चटनी जो है वो धीरे धीरे गाढ़ी भी होने लगी थी। बस इस स्टेज पर जो हमारी स्प्रिंग अनियंस थी इन्हें मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया था और इसे डाल दिया। इसे आप कोशिश करें थोड़ा सा मीडियम साइज़ में ही चॉप कर दें, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा नूडल्स जैसे नहीं लगते फिर चटनी में, और काफ़ी आसानी के साथ आप इसे रोटी में ग्रैब कर सकते हैं।
तो ये हमारी जो है बिल्कुल कम्प्लीटली चटनी रेडी होने वाली है, बस कुछ स्टेप्स और रह गए। ये जो अनियन हमने ऐड की है ये भी हल्का सा कुक हो जाए और आप देख सकते हैं चटनी जो है हमारी उसमें से पानी बिल्कुल गायब सा हो गया है और साथ में ही आपको कुछ ग्रेवी जैसा भी नज़र आ रहा होगा। तो ये था कमाल जो हमने इसमें चने का आटा ऐड किया है इसका। और इसे हमें बहुत ज़्यादा इसे पकाना भी नहीं पड़ा, सारी ही चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट रहीं। और चटनी जब आप टेस्ट करेंगे तो आप भी कहेंगे कि ये ट्रिक हमें पहले क्यों नहीं बताई। तो ये देख सकते हैं अभी भी इसमें बॉईल आ रहा है। जब हल्का सा इसमें ऑयल नज़र आने लगेगा ऊपर की तरफ, बस इसके बाद हम इसे फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो कुछ देर मैंने इसे ढककर भी पका लिया था, प्रेशर नहीं लगाया था, बस ढककर पका लिया था, जिससे कि ये सारी चीज़ें जो है बहुत अच्छे से कुक हो जाए। थोड़ी सी स्प्लिट हो रही थी इसलिए भी मैंने लगा दिया था इसकी लिड। अच्छा, मैं जब भी चटनी बनाती हूँ ना तो इसमें ये फ्रेश कोरिएंडर लीव्स ज़रूर ऐड करती हूँ, तो आप भी एक बार डालिएगा और फिर बताइएगा कि जायका कुछ बदला लगा या फिर बिल्कुल वैसे ही टेस्ट आया। तो यहाँ पर मैंने ये फ्रेश कोरिएंडर लीव्स ऐड कर दी हैं। थोड़ा सा हम इसे फिर से खोल कर ही पकाएंगे जिससे कि ये बिल्कुल डिज़ायर्ड थिकनेस में आ जाए। और इसके बाद अगर आप चाहें तो आप इसे कवर करके एक वेसल और ले सकते हैं, जिससे कि जो स्प्रिंग अनियंस हमने ऐड किए हैं वो भी बहुत अच्छे से सॉफ्टन हो जाएँ और बिल्कुल गायब से हो जाए, जिससे कि ये चटनी जैसे ही हम मुंह में ना बाइट रखें ये बिल्कुल गायब सी हो जाए, मुंह में बिल्कुल घुल जाए। और देख सकते हैं आप बिल्कुल ये परफेक्ट सी थी अब, और थोड़ी सी खड़ी खड़ी सी भी नज़र आ रही थी इसमें जो अनियन हमने ऐड की है। तो अगर आपके तरफ इतनी ही पकी खाई जाती है तो आप इस स्टेज पर भी फ्लेम को ऑफ़ कर सकते हैं। मैं इसे अभी थोड़ा सा और कुक करूँगी। तो पाँच मिनट के लिए मैंने जब इसे ओपन करके इस तरह से पका लिया, उसके बाद मैं इसे कवर कर दूँगी और एक वेसल के बाद आप चेक करेंगे जब तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी हमारी चटनी। और इस स्टेज पर आप चाहें तो इसमें सॉल्ट वगैरह भी चेक कर सकते हैं कि सारी चीज़ें परफेक्ट हैं या नहीं। अगर थोड़ी सी रेड चिली या फिर सॉल्ट वगैरह कुछ ऐड करना चाहें तो इस स्टेज पर ऐड कर सकते हैं। बस फिर क्या था, मैंने इसे कर दिया कवर और एक वेसल के बाद आपसे मिलती हूँ। और यहाँ पर जब इसमें से प्रेशर काफ़ी अच्छे से लूज़ हो चुका था और ये अभी काफ़ी गर्म है, तभी मैंने इसे ओपन किया और ये देख सकते हैं आप कितनी प्यारा कलर आया है इसमें और बिल्कुल परफेक्ट हमारी चटनी रेडी है। बस मैं तो चली इसे एंजॉय करने, पूरी पराठा, चपाती या नॉर्मल रोटी किसी भी चीज़ के साथ आप इसे एंजॉय करें। राइस के साथ भी बहुत अच्छी लगती है, डोसा, इडली, इन सारी चीज़ों के साथ भी बहुत अच्छी ये जाती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। एंड चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैंने तो इसे सर्व किया था आज मल्टीग्रेन आटे की रोटी, इसके साथ में ही मैंने एक चटनी बनाई थी जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में डिप्स एंड चटनी की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके साथ मैंने थोड़ी सी सैलड रख ली थी नॉर्मल जो हम घर में खाते हैं। और इसके बाद ये multi grain atta की रोटी मैंने बनाई थी। और multi grain atta की कंप्लीट वीडियो मैंने आ, किस तरह से मैं घर पे बनाती हूँ उसकी कंप्लीट वीडियो मैंने शेयर की हुई है, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। और बस एंजॉय करें इसे अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखें। And till my next video, Allah Hafiz, take care, bye bye and yeah I will see you all very soon in my next video. Till then take care, bye.